Hello friends, welcome to champion Guruji. Friends, आज की इस वीडियो में लोग साधारण ब्याज यानी simple interest निकालना सीखेंगे और इस वीडियो में आपको टोटल दो टाइप का क्वेश्चन बताऊंगा, जिसमें पहले टाइप में देखिए यहाँ पर समय दिया रहेगा वर्ष में, ठीक है, और दूसरे टाइप के क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसमें समय दिया गया है महीने में, ठीक है। तो दोनों टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने का सबसे आसान तरीका बताऊंगा, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा इसे अच्छे से सीखने के लिए, और वीडियो अच्छा लगेगा तो प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया है, पाँच हज़ार रुपये का तीन परसेंट के वार्षिक ब्याज दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज निकालना है, कितना होगा, ठीक है। यहाँ पर पहले टाइप में तो वर्ष में समय दिया हुआ है, ठीक है। तो देखिए आपको एक साधारण ब्याज का फार्मूला याद रखना है। साधारण ब्याज, साधारण ब्याज यानी simple interest, जिसे शॉर्ट में si कहते हैं। साधारण ब्याज बराबर फार्मूला याद रखना है आपको, मूलधन गुने समय गुने दर और बाटा में सौ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो भी यहाँ पर फार्मूला में है सभी का मान क्वेश्चन में से यहाँ पर पुट कर देंगे और सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर निकल कर आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मूलधन है, तो देखिए मूलधन उसे कहते हैं जितना रुपया आप ब्याज पर लेते हैं या देते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में है पाँच हज़ार रुपया लिए हैं ब्याज पर, तो मूलधन के जगह पर हम यहाँ पर पाँच हज़ार लिख देंगे। उसके बाद गुना का चिन्ह है तो यहाँ पर गुना का चिन्ह लगाएंगे और समय के लिए देखिए यहाँ पर तीन वर्ष समय दिया गया है, तीन वर्ष का समय है, तो समय के जगह पर हम यहाँ तीन लिखेंगे और गुना के जगह पर गुना लिखेंगे। और दर देखिए परसेंट में जो भी दिया रहता है वह दर रहता है। देखिए यहाँ पर तीन परसेंट वार्षिक ब्याज दर है, यानी दर के जगह पर हम तीन लिख देंगे और बटा में फार्मूला में सौ है तो यहाँ पर सौ लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएगा और यहाँ पर जो भी बच गया उसको ऊपर में गुना कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर बचा हुआ है पचास और यहाँ पर तीन और यहाँ पर तीन, तो इसको गुना करेंगे तो पहले देखिए पाँच से इस तीन में गुना करेंगे तो पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह में तीन से गुना करेंगे तो पंद्रह तिया पैंतालीस हो जाएगा और एक जीरो यहाँ पर है तो एक जीरो यहाँ पर बैठ जाएगा, यानी आपका पाँच हज़ार रुपये का तीन परसेंट के ब्याज दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज आपका चार सौ पचास रुपया निकल कर आ गया, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप पहले टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं सेकंड टाइप का क्वेश्चन। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं सेकंड क्वेश्चन है कि सात हज़ार रुपये का चार परसेंट के वार्षिक ब्याज दर से नौ माह का साधारण ब्याज क्या होगा, ठीक है। तो देखिए इसके लिए भी हम वही फार्मूला लगाएंगे, si बराबर होता है क्या, तो मूलधन, मूलधन गुने समय, समय गुने दर और बटा में सौ होता है, ठीक है। इसी फार्मूला पर यहाँ पर इसको भी बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में मूलधन सात हज़ार दिया है तो यहाँ पर सात हज़ार लिख देंगे, ठीक है। गुना का चिन्ह है तो गुना लगाएंगे और समय देखिए यहाँ पर नौ माह दिया गया है। तो देखिए जब भी महीना यानी माह में समय दिया रहेगा तो उसको हम वर्ष में चेंज करके लिखेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो देखिए एक वर्ष बराबर बारह महीना होता है, तो यह जो नौ माह है ना इसको वर्ष में बदलने के लिए क्या करेंगे, जब भी माह में समय दिया रहेगा तो उसमें बारह से भाग करके यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। तो नौ में जब नौ बटा बारह लिख दिए तो यह वर्ष में चेंज हो गया, ठीक है। उसके बाद गुना का चिन्ह है तो गुना लगाएंगे और दर के जगह पर यहाँ पर चार है तो यहाँ पर चार लिख देंगे और बाटा में यहाँ पर सौ है तो यहाँ पर सौ लिख देंगे जो फार्मूला में दिया हुआ है, ठीक है। अब देखिए इसको हम काट देंगे, कटने वाला है तो देखिए यह दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएगा और यहाँ पर देखिए चार से यह बारह कट जाएगा, चार एकम चार और चार तिया बारह और तीन से यह नौ कट जाएगा, तीन एकम तीन और तीन तिया नौ, ठीक है। तो इसे हम गुना कर देंगे, यहाँ पर सत्तर लिखेंगे और गुना में तीन है तो गुना में तीन लिखेंगे और सत्तर में तीन से गुना करेंगे तो सात में तीन से पहले गुना करेंगे तो इक्कीस आएगा और यह एक जीरो है यहाँ पर लिख देंगे। तो देखिए यहाँ पर साधारण ब्याज आपका सात हज़ार रुपये का चार परसेंट के वार्षिक ब्याज से नौ माह का साधारण ब्याज नौ दो सौ दस रुपया निकल कर आ गया है, ठीक है। तो देखिए इस क्वेश्चन में आपको यही ध्यान रखना है कि जब भी आपको समय को फार्मूला में बैठाना है तो आपको समय को माह में जो समय रहेगा उसे हम वर्ष में चेंज करके लिखेंगे। नौ माह है तो नौ में बारह से भाग कर देंगे तो वर्ष में बदल जाएगा, छः माह रहेगा तो छः माह रहेगा और छः माह में बारह से भाग कर देंगे तो वर्ष में चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप साधारण ब्याज बहुत ही आसान तरीका से निकाल सकते हैं। I hope कि आपको Video अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। तो दोस्तों Video अच्छा लगा है तो Video को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी Video आपको रेगुलर मिलती रहे।